फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं कि एक लड़का एक लड़की के बिस्तर के नीचे छिपा हुआ है। लड़का बिस्तर के नीचे क्यों छिपा है और लड़की कौन है, आइए देखते हैं। फिल्म की शुरुआत मित्सुई नाम के लड़के से होती है। स्कूल में उसका कोई दोस्त नहीं था, वह हमेशा अकेला और शांत रहता था। एक दिन स्कूल की पत्रिका में छात्रों की एक तस्वीर प्रकाशित हुई थी, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया कि मित्सुई फोटो में नहीं था। यहाँ तक कि उसके शिक्षक भी नहीं थे, कोई छात्र या माता-पिता नहीं थे। एक दिन उसके सहपाठी चिहिरो ने उसे कक्षा में पीछे से बुलाया। उस स्कूल में पहली बार किसी ने मित्सुई को उसके नाम से ही पुकारा। जिसका कोई दोस्त नहीं है, वह केवल उस पल में मित्सुई की खुशी के स्तर को समझ सकता है। मित्सुई और चिहिरो एक कॉफी के लिए गए थे। चिहिरो मित्सुई को अपने बारे में बताता है और उससे उसके शौक के बारे में पूछता है। मित्सुई जवाब देता है कि उसे उष्णकटिबंधीय मछली इकट्ठा करना पसंद है। चिहिरो का कहना है कि यहाँ तक कि उसे उष्णकटिबंधीय मछली पसंद है। अगर आप मित्सुई से पूछना चाहते हैं तो मैं आपके लिए एक मछली घर की व्यवस्था कर सकता हूँ। अगले दिन वह चिहिरो के घर उसे एक्वेरियम देने जाता है। अब कहानी जल्दी से यहाँ से सालों आगे निकल जाती है। यहाँ हमें पता चला कि मित्सुई चिहिरो से कैफे में अपनी आखिरी मुलाकात के बाद से सालों से नहीं मिले थे। चिहिरो गायब हो गया। उसके बाद मित्सुई ने उसे खोजने की बहुत कोशिश की लेकिन कुछ नहीं मिला। हाल ही में उसे कुछ जासूसों की मदद से शाहिरो के घर के बारे में पता चला। चिहिरो की शादी हो चुकी थी और उसकी एक छोटी बेटी भी थी। मित्सुई ने उससे मिलने की योजना बनाई। वह उससे मिलने गया। वहां उसने चिहिरो को देखा कि वह पिछले वर्षों में बहुत बदल गई थी। वह उतनी खुश नहीं थी जितनी वह हुआ करती थी। वह पहले की तुलना में पतली और कमजोर लगती है। वह निराशा का असली चेहरा थी। लगता है वो मुस्कुराना भूल गई है। चिहिरो ने चलते चलते मित्सुई को पार किया, लेकिन वह उसे पहचानने की स्थिति में नहीं थी। मित्सुई इसके बारे में जानने के लिए पिछले वर्षों में उसके साथ क्या हुआ है, इसके बारे में सोचना शुरू कर देती है। वह अपने घर के सामने एक मछली घर की दुकान खोलता है। वह दुकान की तीसरी मंजिल पर रहने लगता है। उसने उस कमरे की दीवारों पर चिहिरो की तस्वीरें लगाई थी। उसने शाहिरों का डमी पुतला भी लगाया था। वहाँ जैसे ही वह उसे छूता है, उसे लगता है जैसे कि चिहिरो उसके सामने खड़ा था। रात में मित्सुई टेलीस्कोप की मदद से चिहिरो पर नजर रख रही थी, जो अपने पति के साथ रात का खाना खा रही थी। पता नहीं उसके पति के दिमाग में क्या ख्याल आया जब उसने उसे पीटना शुरू कर दिया। मित्सुई अगले दिन चिहिरो के घर जाती है, जहां वह अपने पति को अलविदा कह रही थी। उनमें से दो को देखकर कौन ऑफिस जा रहा था मित्सुई समझ नहीं पा रहा है।
अगर एक रात पहले भी कुछ हुआ होता, जैसे ही मित्सुई ने उसकी चोटिल आंख देखी। चिहिरो और उसके पति के बीच कुछ गड़बड़ है। मित्सुई उसे हर दिन एक हैप्पी कार्ड भेजती थी, वह हर दिन उसे कूड़ेदान में फेंक देती थी। चिहिरो ने कभी यह पता लगाने की कोशिश नहीं की कि ये कार्ड कौन भेज रहा है। एक दिन चिहिरो मित्सुई की दुकान पर आता है, वह उसे देखकर चकित रह जाता है, क्योंकि वह गप्पी मछली खरीदने के लिए वहां आती है, जो बहुत महंगा था। मित्सुई अपनी गप्पी मछली मुफ्त में देती है। चिहिरो बहुत खुश हो जाता है। वह नहीं चाहता था कि वह परेशान हो और अपनी दुकान छोड़ दे। फिर मित्सुई चिहिरो के घर में एक्वेरियम स्थापित करने जाता है। वहां उसने बहुत चालाकी से उसके घर की चाबियां चुरा ली। थोड़ी देर बाद उसने डुप्लीकेट चाबियों को उनके मूल स्थान पर रख दिया। इसके अलावा उसने एक लाइटर के अंदर एक माइक रखा और उसे बेडरूम में रख दिया ताकि कि वह अपने पति की बातचीत में नायक को सुन सके। वही रात में हुआ था। चिहिरो के पति ने उसे बुरी तरह पीटना शुरू कर दिया। मित्सुई आसानी से सभी बातचीत सुन सकती है। वे कर रहे थे क्योंकि माइक मित्सुई बहुत गुस्सा महसूस कर रहा था, लेकिन वह कुछ भी करने में असमर्थ था। जब भी चिहिरो बाहर जाती थी तो मित्सुई उसके घर में घुसकर मछलियों को खिलाती थी। वह भी कभी-कभी माइक की बैटरी बदल देता था। एक दिन वह एक्वेरियम की सफाई करके उसके घर से निकल रहा था। उसे पता चलता है कि उसने उसके बेडरूम में डुप्लीकेट चाबियां छोड़ दी हैं, क्योंकि उसे चाबियां वापस मिल रही थी। चिहिरो बाजार से घर वापस आता है। किसी तरह मित्सुई बिना पकड़े वहां से निकल जाती है। अगले दिन चिहिरो मित्सुई की दुकान से मछली खाना लेने आया। मित्सुई ने उसे एक कॉफी की पेशकश की। यह वही कॉफी थी जो उसने लगभग साल पहले कॉफी शॉप में चिहिरो के साथ ली थी। चिहिरो दुकान और पत्तियों से मछली के लिए खाना ले गया था। इस बीच मित्सुई ने उस कॉफी कप को चूमना शुरू कर दिया जिससे चिहिरो ने लिया था कॉफी। यहाँ हमें पता चला कि मित्सुई चिहिरो के प्रति आसक्त था। मित्सुई ने सोचा कि उसके घर रोजाना जाना अच्छा नहीं होगा, इसलिए उसने एक योजना बनाई। अगले दिन वह उसके घर गया और रात में उसके बिस्तर के नीचे लेट गया। वह सब कुछ सुनने में सक्षम था जो चिहिरो से गुजर रहा था। अगले दिन चिहिरो के पति को मित्सुई द्वारा भेजे गए कृपया खुश रहें कार्ड के बारे में पता चला। वह तनाव के कारण कार्ड फेंकना भूल गई। इस वजह से पति ने पार की अमानवीयता की हर हद। उनका मानना था कि चिहिरो का किसी और के साथ संबंध होना चाहिए। चिहिरो ने उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन उसके पागल पति ने उसकी एक भी नहीं सुनी। वह उसे बाथरूम में ले गया और उसे पीटना शुरू कर देता है। मित्सुई जो बिस्तर के नीचे छिपा था खुद को कोस रहा था।
उनके द्वारा भेजे गए कार्ड के कारण चिहिरो को होने वाली हर चीज के लिए। रात को जब उसका पति सो गया, मित्सुई बाहर आता है तो वह बाथरूम जाता है, जहां चिहिरो बाथटब में बेहोश पड़ी थी। मित्सुई चिहिरो ले गई, वहां से उसे ड्राइंग रूम में ले गई। उसने उसे एक कंबल में ढक दिया और वहां से चला गया। सुबह जब चिहिरो उठा और उसने अपने ऊपर एक कंबल देखा, उसे विश्वास था कि कोई उस पर नजर रख रहा है। वह अपने शयन कक्ष में गई और जोर से कहा कि तुम जो भी हो, अगर तुम मुझे सुन सकते हो तो कृपया मेरी मदद करो। मेज पर वह लाइटर था जिसमें मित्सुई ने माइक लगाया था, वह सब कुछ सुन सकता था। मित्सुई ने वादा किया था कि अगर वह उसे फिर से पीटने की कोशिश करता है तो वह अपने पति को जिंदा नहीं छोड़ेगी। अगली सुबह चिहिरो की मां ने उसे फोन किया और बताया कि उसके पिता बहुत बीमार है, वह मृत्युशैया पर है। रात में जब टोहिरो ने अपने पति को उसके पिता के बारे में बताया और अनुमति मांगी तो उसने सीधे मना कर दिया। उसने कहा कि तुम्हारे पिता की तबीयत ठीक नहीं होगी, अगर तुम वहां जाओगे तो जाने का क्या प्रयोजन है। फिर चिहिरो ने यह सुनकर अपना आपा खो दिया और उसने अब अपने पति को थप्पड़ मार दिया। उसके पति को बहुत गुस्सा आया और उसने पीटना शुरू कर दिया। मित्सुई उस समय अपने कमरे में पर्दे के पीछे छिपी थी, लेकिन उसने कुछ भी करने की हिम्मत नहीं की। मित्सुई अपनी कायरता के लिए खुद को कोसना शुरू कर देता है और वह गुस्से में खुद को बिजली का झटका देता है। सुबह वह चिहिरो को अपने बच्चे के साथ शहर छोड़ते हुए देखता है। मित्सुई ने उसका पीछा करने की कोशिश की लेकिन उसे पकड़ नहीं पाया। चिहिरो एक होटल में रुकी थी। उसके पास वही लाइटर था जिसमें मित्सुई ने माइक रखा था, क्योंकि उसे लगा कि लाइटर के अंदर कुछ है। उसने उसे खोल दिया। आखिरकार उसने लाइटर में माइक लगा पाया तो उसे पता चला कि कोई उसकी मदद कर रहा है। अचानक उसका पागल पति वहां आया और उसे वापस घर ले गया और उसने फिर से उसे पीटना शुरू कर दिया। इस बार चिहिरो ने अपना बचाव करने की कोशिश की लेकिन वह सफल नहीं हो पाई। वह माइक पर कहती रहती है कि अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो कृपया मेरी मदद करें। इस बीच मित्सुई वहां आती है और अपने पति के होश में आने से पहले अपने पति को बिजली का झटका देती है। मित्सुई ने उसे मौत के घाट उतार दिया। चिहिरो ने नोटिस किया कि वह एक्वेरियम की दुकान का मालिक है, लेकिन वह अभी भी उसे पहचान नहीं पाई। उसे याद नहीं आया कि वह उससे सालों पहले मिल चुकी थी।
अगले दिन मित्सुई ने थाने में जाकर सरेंडर कर दिया। चिहिरो अपने घर गया, लेकिन वहां कोई नहीं था। उसने उसकी तस्वीर देखी, उसके जैसी एक गुड़िया और एक दूरबीन जिसके द्वारा मित्सुई उस पर नजर रख रही थी। आखिरकार एक तस्वीर देखने के बाद उसे याद आया कि उसकी मदद करने वाला कोई और नहीं बल्कि मित्सुई था। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। अब उसने मित्सुई को पुलिस थाने में आखिरी बार देखा और उसे मित्सुई नाम से पुकारा। मित्सुई भी यह देखकर खुश हुई कि उसे उसका नाम याद है। अंत में यहाँ फिल्म इसी के साथ समाप्त होती है। देखने के लिए धन्यवाद।